हाई गाइज Welcome to Suriya Classes हम लोग अपने इस विडियो लेचार में डिस्कस करने वाले हैं एक हिंदू अन्डिवाइड फैमली की रेसिडेंटियर इस्टेटरस को किस्ता से डेटर्माइन करते हैं इसको हम सिखने वाले हैं अपने इस वीडियो लेचर में तो आईए स्टार्ट करते हैं रेसिडेंटियर इस्टेटर ऑफ यह चूअफ का जो मारा फूलफार्म होता है हिंदू अन्डिवाइड फैमली हिंदू अन्डिवाइड फैमली की बोला गया है एह हिंदू एह चूअफ ओल्ड भी रेसिडेंट इन इंडिया इफ दी कंट्रोल एंड मैंजमेंट कंट्रोल है जिसका की management and control management and control किसी का इसके affairs का इसके decision का जो होता है तो इससे का business के कुछ decision लिए जाते हैं कुछ management उसका क्या जाता है और management अगर इंडिया में management और या control उसका control इन इंडिया में पूरी तरस है या उसका कुछ part है होई या पाटली आनि पूरी तरस होगा तो भी सामिल का लिया जाएगा और पाटली होगा तो भी हम सामिल कर लेंगे तो अगर या होई और पाटली पूरी तरस इंडिया से जा रहा है उसका management उसकी management एंडिया से किया जा रहा है पूरी तरह से तो भी उसे हम resident माल लेंगे और या पाटली रूप से किया जा रहा होगा तो भी हम उसे माल लेंगे या कहा गया अगर EUFF है जिसका की ने वाटार से आफैड अ कंटोरने मनेंजमेंट ऐस एंडु आफैर्ट होधिस इसे हो due जाएगा एकर वर गोड planners पूरी तरह से उसके मनेजमेंट एंड उसका कर Peki कॉड्रोर ऑट傑ड इंडिया से क्या जाज़ा हो तो उसे हम नौन डिशिदेंट मांगते हैं और रेसिदेंट एक बार अगर एचुषप हो हो हुई या इंडिया प्रिव्य सेयर में तो फिर उसके बाग्व हमारा रेसिडेंट और दूर्नी रेसिडेंट भी हो सकता है और यह depend करेगा करता के residential status फर अगर करता जो करता है उसका है यह चुआप का अगर उस सेटिस्फाइ कर लेता है additional condition को additional condition की दोनों condition को उस सेटिस्फाइ कर लेता है cyber tn3 तो यह चुआप का किया कहा जाएगा resident and ordinary resident in India या तो अगर नहीं कर पाएगा तुसे resident but not ordinary resident हम कहेंगे अगर एक बार एक बार अगर किसी issue of की residential status को हम determine करते हैं और एक बार अगर resident हो जाता है issue of तो फिर उसके बाद हम चले आते हैं उसके करता की residential status पर और उसको चेक करते हम क्या उस उस यह चुआप का करता इंडिया में resident and ordinary resident है या resident but not ordinary resident है अगर वह करता resident and only resident रहा होगा previous year में तो यह चुआप भी क्या हो जाएगा resident and ordinary resident हो जाएगा अगर करता resident but not ordinary resident होगा तो हमारा यह चुआप भी resident and resident but not ordinary resident हो जाएगा आइए दिखते हैं एक problem को solve करते हैं जाए या पाटली रूप से इंडिया से क्या जा रहा है वह चुआप क्या हो जाएगा उस previous year के लिए resident हो जाएगा यह क्या हो जाएगा अगर रेसीडेंट तो हो गया रेसीडेंट हो जाएगा दा मैंनेजर अफ दा यह जुआप विजिटेड इंगलेंड इस ही वाइप फॉर्म चवदा आठ दोजा अठाला से लेकर थर्टी सिक्स माने अब उसका जो यह जुआप का जो मैंनेजर है जो करता है ओ और उसकी वाइप चले जाते हैं इंगलेंड में कब से कब तक के लिए 14 अकुवर 2018 से लेकर 30 जून 2019 तक के लिए ओ आउसेड इंडिया रहते हैं तो चली हम उनकी यह इस करता है इसकी रेसीडेंटिया इस्टेटस को चेक कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम चेक कर लेंगे कि हमारा जो हो रेसीडेंट और यह रेसीडेंट है यह रेसीडेंट बट नॉट और यह रेसीडेंट है तो सबसे पाहले सोलूशन हम इसार करते हैं सोलूशन सोलूशन हम देखेंगे प्रेस अ प्रेसान हो खिन वे डिए होफ और सिटुएटेड इन इंडिया यस यह कंदिशन उन्हें सेटिस्फाइब कर लिया इसका मतलब क्या हो क्या हो क्या हमारा इस वो रेसीटेंट हो गया then we are check the additional condition of करता है अब हम additional condition किसका चेक करेंगे करता का अब करता है अफ दिए चुअफ करता के चुअफ के additional condition को सेट करेंगे क्या हो ओर डिली रेसीडेंट है तो हम देखने पर लगता है क्या है हम देखें कि क्या ओप फोर प्रिसीडिंग प्रिसीडिंग प्रिवियस यर में पाला ही ही इज रेसीडेंट तो प्रिसीडिंग प्रिवियस यर आउट आफ तेन प्रिसीडिंग प्रिवियस यर हां ओ रहा है भाई रेसीडेंट रहा है क्योंकि ओप जा रहा है वो 14 अक्टूबर 2018 को पहली बार जा रहा है कहां जा रहा है लंदन इंग्लेंड में जा रहा है उसके पहले तो वो इंडिया में ही रहा रहा था इसके पहले तो वो इंडिया में ही रहा रहा था ना अपना तो क्या है two preceding previous year में क्या है? ओ resident है इस condition को 25 कर रहा है अब देखें गए second ola condition second ola condition क्या बताता है? कि क्या वा seven preceding previous year में seven hundred thirty day इंडिया में रहा है या नहीं रहा है या more कहा गया है? हाँ रहा है बई इसके बाद two वा क्या रहता था? 365 day तो इंडिया में रहता था ना जो इसके पहले के जो previous year पड़ेंगे उसमें 365 डे तो इंडिया में रहता था अपना तो इनका इसको hair करेंगे तो इनको जादे ले आज जाएएगे और दोनों condition satisfying कर रहा है इसका मतलब यह हमारा क्या है इस हमारा क्या है resident and ordering resident कहा जाएगा अब आए देखते हैं residential status of form and association of person तो इसको हम अगले लेचर में discuss करेंगे और तब के लिए हम joint करेंट